तो जहे हैं इन सभी सात्यों को तो आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार सुपर कोचिंग रेलवे बाय टेस्ट बुक पर तो गोल्डन ट्रिक वन कैसी लगी थी कमेंट करके बताईएगा आज मैं गोल्डन ट्रिक टू पार्ट लेके आया हूं तो गोल्डन ट्रिक पार्ट टू में आपको क्या देखने को मिलेगा जैसे मेरा थम्मेल आपने पीशे देख लिया होगा golden trick part 3 लेके आऊँगा तो आप सभी लोग part 3 की demand अगर करेंगे तभी part 3 आएगा otherwise part 3 लाना फिर मेरे लिए बहुत असंबब बात हो जाएगी आप लोग जितना वीडियो शेयर लाइक करोगे उधरा में अंदर motivation आएगा तो चलिए start करते है repetition of calendar में start करते है सिक्षा उस मुंबत्ती की तरह है जो अंदकार भी प्रकाशिस होती है तो आएए अब start करते है golden trick में देखे मेरे पास एक सवाल है अगर मेरे पास जो सवाल है वो यह देखेंगे तो आपको मजा आ जाएगा यह सवाल है कि आने वाले कौन से वर्ष का calendar 1972 के calendar के समान होगा तो मैं अगर अपने भाईयों से अगर एक बात कहूँ तो मैं यह कहूँगा मेरे भाई यहाँ पर 1972 लिखा हुआ है आप आखे बंद करके इसमें 28 जोड़ दो तो मेरा भाई यहाँ पर 8, 2, 10 जोड़ेगा carry 1 लिखेगा और यहाँ पर करेगा 7, 2, 9, 10 carry 1 करेगा 9, 10 करेगा और एक को 2 कर देगा यानि मेरा भाई इस आंसर को 2000 पर लगा के आगे बढ़ जाएगा लेकिन मेरे भाई को यह नहीं पता है कि वो 28 ही क्यों जोड़ रहा है और कुछ भी तो जोड़ सकता था तो आए इसकी concept को पहले चड़ते हैं मेरे पास सवाल था कि यहां पर जानता हूं कि प्रतेग चार वर्ष के बाद लीपियर आता है आप भी जानते हो है ना तो चलिए आपको यह पता दूं कि इस चार वर्ष में है आप जानते हो ना कि अगर चार बच का गयप है तो तीन नौर्मर हमघ्यर होंगे लीप यई होगा और लीपियर की गुणाश नॉर्मल की के करेंगे एक से तो तो टोटल आपके पास और डे कितना आ गया पांच यह आपके पास टोटल और डे कितना आ गया बच्चे पांच कितना और डे आया आपके पांच यानि कि अगर आप देखेंगे तो 1952 में टोटल आपके पास कितने और डे आ गया पांच यानि कि हर चार साल में कितने विशम इसके बाद पर 1900 आप कहां पर जाएँगे 56 पर तो आपके पास और दे कितने आएगा पांच क्योंकि जब और दे 0 बंजाता है तो वह repeat year कहला यह तो फिर इसके बाद आप जाएंगे 1960 में क्योんकि 00 orde कितना आएगा 5 फिर 19 sur 60 के बाद 1963 में जाएगे aved उडल कितना आएगा 5 19972 में जाएगे उडल कितना आएगा 5 फिर से कितना आएगा 5 तो जोडते हैं 5 10 15 20 25 20 और फिर 35 • अब आपका कितना ओड़ या 25 और जब साथ से डिवाइड किरोगे तो यहाँ पर आपका remainder कितना आजाएगा जीरो इसका मतलब यह हुआ कि 1948 का जो calendar है जनाब वो आप repeat होता हुआ कब देख रहे हैं 1976 में अच्छा अगर मेरा भाई ये तो basic तरीका हो गया एकदम basic तरीका है लेकिन exam में हमारा करना question कैसे होगा golden trick के हिसाब से तो वो golden trick क्या कहती है मेरे भाई सुनिएगा golden trick मेरी ये कहती है कि अगर कोई भी leap year दिया हुआ है कोई भी आपका कैसा दिया हुआ है leap year दिया हुआ है आप आखे बंद करके उसमें 28 जोड दीजेगा तो जो भी आपका answer आएगा वो मेरे भाई आप लोगों का answer हो जाएगा leap year का repetition example के तोर पे जैसे मैंने अभी आपसे अगले question में कहा था कि 1948 का calendar कब repeat करेगा तो 1948 में अगर मैं 28 जोड दूँगा तो answer क्या होगा आठ आठ सोला का छे केरी बन चार दो छे और एक साथ यह हो जाएगा नो और यह हो जाएगा एक यानि कि क्या 1976 option में था हमारे जो हमने solve किया था तो आप कहेंगे भाईया बिल्कुल हाँ 1976 में तो repeat कर रहा था यानि कि 1948 का calendar 1976 में repeat कर रहा है तो मेरा भाई आप golden trick यहाँ पर यह लगाएगा कि कोई भी leap year में अगर आप 28 जोड़ोगे तो आपका answer आ जाएगा बुलो हाँ याना समझ में आ गया एक बार comment करके बताओ yes के साथ कि अगर किसी भी leap year में आप मेरा भाई 28 जोड़ोगे तो आपका answer आपको मिल जाएगा leap year में clear है न एक बच्चे को भी बताएंगे वो भी समझ जाएगा कि सर जी कोई भी leap year में 28 जोड़ोगे तो आपका answer leap year में आएगा ठीक है और leap year के लिए leap year ही आना जरूरी है यह बास समझ में आ गई होगी last की two digit जब आप चार से divide करते हो न तो वही leap year पता चल जाता है जिसका reminder zero आता है ठीक है तो चलिए अब मैं अपने सवाल पर चलता हूँ तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि मैंने य 1976 का कैलेंडर कब रिपीट करेगा अब पहले यह देख लो कि 1976 का leap year है क्या विल्कुल चारी कम 4 3 और 6 436 यानि leap year है तो बस कतम कहानी 1976 में भाया कुछ नहीं करना है जनाव 28 जोड़ना है आच है आच है कितना होगा 14 carry 1 हो जाएगा 7 2 9 10 carry carry 1 9 10 हो जाएगा यह 0 हो जाएगा औ का option एक दम perfect है बोलो C option कमेंट section में जरा C type करिएगा सभी लोग स्पीट के साथ समझ में आगे न कि किसी भी leap year में आपको सिर्फ 28 जोड़ना है बस बाकी जादा महनत मेरे भाईयों को नहीं करनी है चलो बताओ 2020 का calendar कब repeat करेगा कमेंट एकदम on है आप लोगों का कमेंट मेर एक बच्चे तक कि जिस बच्चे को ट्रिक नहीं पता होती है वो भी अपनी ट्रिक सीख जाए तो सर 2020 leap year है बिलकुल भाई leap year है क्योंकि आपको पता है कि लास्ट के टू डिवाइड हो रही है अरे मिंडस 0 आ रहा है तो 2020 में अगर मैं 28 जोड़ दूगा तो क्या 2048 नहीं आ रहा है आखे बंद करके क्या आंसर सी नहीं लगा देंगे बोलो हाया ना कमेंट करके बोलो यानि कि इसका आंसर एकदम सी है क्या सभी लोग मेरे भाई कमेंट कर रहा है ना थोड़ा सा स्पीट के साथ बहुत बढ़िया चलो अब यहां पर देना है 1876 बहुत इसको क्योंकि आपको यह सवाल NTPC या ALP में 100% की पूछेगा और सिली मिस्टीक मेरा सब भाई करेगा अब देखेगा अब आप कहेंगे कि सर 1876 है ना सर यह तो लीपियर है 1876 क्योंकि आपका चैतर लीपियर है कन्फम है आप पता जल्दी बाजी में 28 जोड़ोगे आच्छ चौ अब क्या होगा भाया हमने तुझो ट्रिक लगाई उसके हिसाब से तो मामला एकदम ही गर्त में चला गया अब क्या करोगे जनब अब मैं आपको इसकी सीधी एक शिंपल सी ट्रिक दे दूँगा ना मजा है तो बताना कि आप जब भी यार रखीगा जब भी मेरे भाई यह पर एक बात ध्यान लखीगा हमेशा कि जब आप किसी साधारन वर्ष को क्रॉस करते हो जैसे यहाँ पर बच्चे आपका क्या दिया था अथारा सो जैसे अगर मैं यहाँ पर question की बात को तो अथारा सो शेटर दिया था जब तुमने यहाँ पर अठाई जोड़ा तो तुम लो यह आपका वर्स कैसा था साधारन सतापदी वर्स था तो जब भी आप 28 जोड़ो अगर वो साधारन सतापदी वर्स को क्रॉस करें तो वो हमारा आंसर जो आएगा ना वो गलत होगा तब उस केस में बच्चे हम लोग वहाँ पर 28 न जोड के कितना जोडेंगे तो 1876 में बच् इस कब जोड़ते हैं ये भी रिख लीगा जब हम यहाँ पर लिख देता हूँ जब हम साधारन सतापदी वर्ष को पार करते हैं पार करते हैं एक्जाम्पल के तौर पर मैं आप लोगों को दे देता हूँ उधारन के तौर पर जैसे कि मतलब आपको जब भी साधारन सतापदी वर्ष क्रॉस करना होगा तो बच्चे मेरे आप क्या जोड़ोगे चालिस क्लियर हैं तब आप क्या जूड़ोगे चालिस ठीक है अब मैं अपने कोशन पर चलता हूँ जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था देखेगा मैंने आपसे सवाल क्या पूछा था बच्चे 1876 तो यहाँ पर 28 ना जोड़ के अब आपको क्या जोड़ना होगा बच्चे 40 क्या जोड़ना होगा 40 यानि कि आपको बच्चे क्या जोड़ना होगा 40 यानि कि 1876 में अगर 40 जोड़ दोगे तो यह च्छे तो 1916 आप्शन नंबर D में मिल रहा है कमेंट करके बोलो क्या कॉंसेप्ट समझ में आया अगर बढ़िया लगा तो थम्सप करके बताओ उपर अगर बढ़िया लगा तो थम्सप उपर होना चाहिए तो यह आठ आजाएगा आठ दो दस केरी वन हो जाएगा साथ और एक आठ और अठारा सो आठ अब पता है सबसे वड़ी बात क्या है भाईया अठारा सो आठ भी दिया हुआ है यह गलती आप मत करिएगा मेरे भाई बस इस गोल्डन ट्रिक को बताने का यही एक मकसद है कि आप लोगों को यहाँ पर 28 नहीं जोड़ना था क्योंकि जब आपने 1780 में 1800 में एंट्री किया तो क्या तुमने 1800 का मन्थ में नहीं एंट्री किया था यह 1800 के साधान सताब्दी वर्ष नहीं था क्या तो जब तुम 28 जोड़के किसी साधान सताब्दी वर्ष को क्रॉस कर सवाल का एकदम correct option होगा मेरे भाई अगर कमेंट कर अगर अच्छा लग साह आ तो कमेंट करो यह अगर अच्छा लग लिटरली तो कमेंट करना कि यह बारी किया चीजें हमें सेकेंडी हो रही है चलो मेरे भाई अब यह रहा आपका का अगला सवार जल्दी से बता दो 1684 तो 1684 में पहले आप 28 जोड़ोगे न यही तो करो कि आच्छा बारा दो केरी वन हाना केरी वन हो जाएगा ठीक है और आच दो दस दस और केरी वन साथ इच्छे और एक साथ यह हो जाएगा 1712 अब 1712 तो ऑप्शन में भी है तो क्या यह यहां पर 28 जोड़ेंगे क्योंकि जब आपने 1712 में गए थे तो आपने साधारन सताबदी वर्ष को क्रॉस किया तो 1684 में आपको 40 जोड़ना था भाई तो यह चार हो जाएगा आठ चार बारा कर दो केरी वन छे और एक साथ यह हो जाएगा 1724 आपका आंसर हो जाएगा कमेंट करके बोलो हां या ना मज़ा आया ट्रिक में तो यानि कि लीप एर में आपको 2840 जोड़ने वाला कॉंसेप्ट क्लियर हो गया एक बार क्लियर के साथ सारे लोग एक बार सवाल और दूँगा आपके होंबक में यह आपके होंबक का जवाब होगा और सभी लोगों को ना होंबक में लिखना है और गोल्डन ट्रिक है आपको यह डालना पड़ेगा गोल्डन ट्रिक 3 ठीक है मैं तीसरा पाट तभी लेके आऊंगा गोल्डन ट्रिक का जितने ज्य के लिए थैंक यू सब लव यू ओन